नमस्ते दोस्तों, मैं हूं राजन और आज के वीडियो में हम 10th class के English बुक के इस chapter A Letter To God के MCQs यानी कि Multiple Choice Questions और उनके Answers देखेंगे। तो इन्हें देखने से पहले आपको बता दूं कि अगर आपको इस चैप्टर के सारे शॉर्ट एंड ब्रॉड क्वेश्चंस और उनके Answers के ऊपर एक कंप्लीट वीडियो चाहिए तो मैंने वो बनाया है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो आइए नंबर वन क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। Who is the writer of A Letter To God, यानी कि A Letter To God chapter के लेखक कौन है? Option A Ossian Nash, B Gavin Maxwell, C Walt Whitman या डी जी एल फ्यूएंस। तो आपको पता है कि ये आंसर है डी जी एल फ्यूएंस। देखिए, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसके एक्सप्लेनेशन को पहले अच्छे से देख लीजिए इस चैप्टर के, इन्हें देखने से पहले, ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। नंबर टू, who was Lencho, यानी कि लेंको कौन था? ऑप्शन ए ए फार्मर यानी कि एक किसान, बी ए डॉक्टर यानी कि एक डॉक्टर, सी ए टीचर यानी कि एक शिक्षक और डी एक पोस्टमैन यानी कि एक पोस्टमैन। तो इसका आंसर है फार्मर यानी कि एक किसान था वो। नंबर थ्री है how much money did Lencho ask for in his letter, यानी कि लेंको ने जो चिट्ठी लिखा था उसमें उसने कितना पैसा मांगा था। ऑप्शन है ए ट्वेंटी पेसोस, बी फिफ्टी पेसोस, सी हंड्रेड पेसोस या फिर डी नन, यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है सी हंड्रेड पेसोस। तो उसने हंड्रेड पेसोस मांगा था जो पहला उसने लेटर लिखा था भगवान को। How many houses were there in the entire valley where Lencho used to live, तो लेंको जिस वैली में रहता था वहाँ पे कुल कितने घर थे? ऑप्शन है ए एक, बी दो, सी तीन और डी चार। तो इसका आंसर होगा एक, क्योंकि आपको पता होगा वहाँ पे एक लाइन है शुरू में ही कि Lencho's house was the only house in the entire valley. What was the only thing that the earth needed, यानी कि एकमात्र वो कौन सी चीज़ थी जिसकी दरकार थी उसके ज़मीन को, उसके खेत को। ऑप्शन है सनलाइट, ए ब्रीज, डाउनपोर या फिर कुछ नहीं। तो सनलाइट यानी कि रोशनी तो आपको पता ही है, ब्रीज यानी कि हवा कह लीजिए, एक हवा का झोंका, डाउनपोर यानी कि हल्का सा बारिश। तो इसका आंसर है सी डाउनपोर, यानी कि हल्के से बारिश की ज़रूरत थी। What was Lencho's wife doing, तो लेंको की जो पत्नी है, वो जो वाइफ है, वो क्या कर रही थी या फिर क्या बना रही थी, प्रिपेयरिंग। तो ऑप्शन है ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर और इवनिंग स्नैक्स। तो ब्रेकफास्ट या दोपहर का खाना या डिनर, तो इसका आंसर है डिनर। एक्चुअली सपर लिखा है और सेम ही मीनिंग होता है, यानी कि रात का खाना वो बना रही थी। सेवेंथ क्वेश्चन है what did Lencho compare small and large raindrops with, तो बारिश के जो छोटे और बड़े बूंद थे उनके साथ लेंको ने किस चीज़ का कंपैरिजन किया है। तो आइए देखते हैं इसके options. Option A one and two cents, B five and ten cents, C fifty and hundred cents या डी नन ऑफ these, यानी कि इनमें से कोई भी नहीं।
तो इसके आंसर है five and ten cents. What were Lencho's older boys doing? तो लेंको के जो बड़े लड़के थे वो क्या कर रहे थे? A working in the farm यानी कि फार्म में वो काम कर रहे थे, वर्किंग इन द हाउस यानी कि घर पे काम कर रहे थे, वर्किंग इन द फील्ड यानी कि मैदान पे काम कर रहे थे, या डी नन ऑफ दिस यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है वर्किंग इन द फील्ड, जो मैदान था, जो खेत था, वहाँ पे वो काम कर रहे थे। नाइन नंबर है how long did the storm last, यानी कि वो जो तूफान है, जो स्टॉर्म है, वो कितने देर तक था। ऑप्शन है हाफ एन आवर यानी कि आधा घंटा, वन आवर एक घंटा, टू आवर्स यानी कि दो घंटा, या फिर थ्री आवर्स यानी कि तीन घंटा। तो इसका आंसर है वन आवर यानी कि तकरीबन एक घंटे तक वो तूफान चला था। टेंथ नंबर क्वेश्चन है what did Lencho compare the hailstorm with, यानी कि वो जो तूफान था उसके साथ लेंको ने किस चीज़ का कंपैरिजन किया है। ऑप्शन है लोकस्ट्स, रैट्स, क्रोस या फिर इनमें से कोई भी नहीं, यानी कि नन ऑफ दिस। तो लोकस्ट्स है इसका आंसर, जो कि एक तरीके के कीड़े होते हैं, और रैट्स तो आपको पता ही है चूहे, और क्रोस यानी कि कौवे। तो इसका आंसर है A locusts. What was the only hope of Lencho? तो लेंको का एकमात्र उम्मीद क्या था? हंड्रेड पेसोस, गॉड यानी कि भगवान, हिज सन यानी कि उसके लड़के, या नन ऑफ दिस यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी भगवान। जैसे कि चिट्ठी लिखने से पहले वो सोच रहा था कि सिर्फ भगवान ही उसके इकलौते उम्मीद है। On which day did Lencho write his first letter to God? तो भगवान को पहला चिट्ठी लेंको ने किस दिन को लिखा था? ऑप्शन है ए सैटरडे यानी कि शनिवार को, बी संडे यानी कि रविवार को, सी थर्सडे या डी फ्राइडे। तो इसका आंसर है संडे यानी कि रविवार को लिखा था उसने पहला चिट्ठी। थर्टीन क्वेश्चन है how much money did Lencho ask for in his first letter to God, यानी कि जो पहला चिट्ठी लिखा था लेंको ने भगवान को, उसमें भगवान से लेंको ने कितना पैसा मांगा था? फिफ्टी पेसोस, हंड्रेड पेसोस, टू हंड्रेड पेसोस या नन ऑफ दिस यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो अगर आपने ये स्टोरी अच्छे से पढ़ा है तो आपको पता होगा आंसर है B hundred pesos. What was the first reaction of the post master after reading Lencho's letter? तो लेंको का जो चिट्ठी उसने भगवान को भेजा था, तो वो पढ़ने के बाद जब पोस्ट मास्टर को मिला था वो चिट्ठी, तो उसने पढ़ा और उसका पहला रिएक्शन क्या था? ऑप्शन है लाफिंग यानी कि वो हंसा, बी इमोशनल यानी कि वो थोड़ा सा इमोशनल हो गया, सी सीरियस या फिर डी एंग्री यानी कि वो थोड़ा सा गुस्सा हो गया। तो इसका आंसर है लाफिंग यानी कि वो पहले देख के हंसने लगा। How much money did Lencho receive from the letter, यानी कि उस चिट्ठी से लेंको ने कितना पैसा रिसीव किया था? Option A fifty pesos, B sixty pesos, C seventy pesos या डी एट्टी पेसोस। इसका आंसर है seventy pesos, option C. What did Lencho call the post office employees? तो पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी थे उन्हें लेंको ने क्या बुलाया था?
ऑप्शन ए क्रूक्स यानी कि चोर, बी ग्रेट पीपल यानी कि बड़े लोग, महान लोग, सी गुड फ्रेंड्स यानी कि अच्छे दोस्त, और डी नन ऑफ दिस यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है क्रूक्स या बंच ऑफ क्रूक्स यानी कि एक चोर के एक दल को मतलब बोला था कि ये एक दल चोर हैं, ऐसे बोला था। What were Lencho's little boys doing? तो लेंको के जो छोटे लड़के थे, छोटे बच्चे थे, वो क्या कर रहे थे? ऑप्शन है A working near the house यानी कि घर के पास काम कर रहे थे, B playing near the house यानी कि घर के पास खेल रहे थे, सी ईटिंग समथिंग कुछ खा रहे थे, या डी नन ऑफ दिस यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है B playing near the house यानी कि घर के पास वो खेल रहे थे। एटीन्थ है हमारा Why did Lencho need money यानी लेंको को पैसे क्यों चाहिए? ऑप्शन है A to buy a field यानी कि एक खेत खरीदने के लिए, B to build a house यानी कि एक घर बनाने के लिए, C to save his family from hunger यानी कि अपने परिवार का भूख मिटाने के लिए, और डी नन ऑफ दिस यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, अपने परिवार का भूख मिटाने के लिए वो चाहता था कि भगवान से वो थोड़ा सा पैसा ले ले और अपने खेत को रिकवर करे। Which crop was growing on Lencho's field? तो लेंको का जो खेत था उसमें कौन सा फसल था? ऑप्शन है A corn, B rice, C barley या डी नन ऑफ दिस यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है कॉर्न यानी कि मकई। ट्वेंटी और लास्ट है हमारे पास the field looked as if it was covered with sugar, salt, water और नन ऑफ दिस यानी कि जब वो तूफान ख़त्म हो गया, हेलस्टॉर्म ख़त्म हो गया, तब देख के क्या लगा कि किस चीज़ से ढक गया है मानो ये पूरा मैदान। तो क्या शुगर से यानी कि चीनी से ढक गया है, सॉल्ट नमक से, या फिर पानी से ढक गया है, या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है बी, यानी कि लग रहा था कि पूरा नमक से ढक गया है, पूरा वाइट हो गया था, इसीलिए यहाँ पे सॉल्ट है इसका आंसर। तो ये थे A Letter To God chapter के कॉमन और बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि अगर आपको सारे शॉर्ट और ब्रॉड क्वेश्चन आंसर्स चाहिए इस चैप्टर के तो मैंने वो वीडियो बनाया है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और अगर आपको इनमें से कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं रिप्लाई करने का ट्राई करूँगा। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।